नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसान की अपील, पीएम मोदी के मन की बात कार्यक्रम के दौरान थाली बजाकर जताए विरोध। तीनों नए कृषि कानून को लेकर भारतीय किसान यूनियन ने रविवार को आंदोलन तेज करने की बात कही है। भारतीय किसान यूनियन के जगजीत सिंह दलेवाला ने जहां प्रधानमंत्री के मन की बात का विरोध करने की बात कही है, वहीं राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने लोगों से एक समय भोजन ग्रहण नहीं कर किसानों को समर्थन देने की बात कही है। बता दें, भारतीय किसान यूनियन के पंजाब के अध्यक्ष जगजीत सिंह दालेवाला ने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि 27 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मन की बात के दौरान कार्यक्रम में जब तक बोलेंगे तब तक घरों पर थाली बजाकर विरोध जताए। बंगाल में भी चुनाव लड़ेगा झारखंड मुक्ति मोर्चा, Hemant Soren. झारखंड के मुख्यमंत्री और झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant Soren ने कहा है कि पश्चिम बंगाल में झारखंड मुक्ति मोर्चा चुनाव लड़ता रहा है, इस बार भी लड़ेगा और इसमें संशय नहीं है। सीट और गठबंधन के सवाल पर श्री सोरेन ने कहा कि संगठन के नेता इसे देख रहे हैं, गठबंधन पर भी बात होगी। एटीएम क्लोन कर खाते से उड़ाए एक लाख बाईस हजार रुपये। झारखंड पुलिस के लाख प्रयास के बावजूद साइबर अपराधी आम लोगों के खाते में सेंध लगा रहे हैं। बता दें, रांची के अरगोड़ा थाना क्षेत्र के हरमू हाउसिंग कॉलोनी में रहने वाले सुधाकर श्यामल के खाते से साइबर अपराधियों ने एक लाख बाईस हजार रुपये उड़ा लिए। आशंका जताई जा रही है कि क्लोन एटीएम के जरिए वारदात को अंजाम दिया गया है। सरकारी स्कूल आज से खुलेंगे। सोमवार से झारखंड में दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई के लिए स्कूल खुल रहे हैं। बता दें, सरकारी और निजी स्कूलों ने कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए एहतियात बरतते हुए स्कूल खोलने की तैयारी की है। हालांकि अधिकांश निजी स्कूल सोमवार को नहीं खुलेंगे। सरकारी स्कूलों में कक्षाएं सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक चलेगी। स्कूलों में साफ सफाई और सैनिटाइजेशन का काम पूरा हो चुका है। आंदोलित किसानों के समर्थन में बनाई गई मानव श्रृंखला। सर्वदलीय समिति के तत्वावधान में रविवार को ईचागढ़ के पूर्व विधायक अरविंद कुमार सिंह के नेतृत्व में कृषि बिल के विरोध में आंदोलनरत किसानों के समर्थन में मानव श्रृंखला का आयोजन किया गया। इस मानव श्रृंखला में कांग्रेस, झामुमो, राजद, आप समेत अन्य विपक्षी दलों के कार्यकर्ता व हजार लोग सम्मिलित हुए। इस दौरान जिले के आदित्यपुर से लेकर गम्हरिया तक मानव श्रृंखला बनाकर प्रदर्शन। बता दें, इस मानव श्रृंखला में शामिल सभी दलों के लोग केंद्र सरकार और कृषि बिल के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर इसे वापस लेने की मांग कर रहे थे।
बलात्कार के आरोपी हेमंत को सत्ता पर रहने का अधिकार नहीं, आरती कुजूर। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren पर बलात्कार जैसे संगीन आरोप लगे हैं, उसके बावजूद भी सत्ता पर बने हैं, यह बड़ी शर्म की बात है। भाजपा महिला मोर्चा पूरे प्रदेश में इसके विरोध में रविवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren का पुतला दहन कार्यक्रम आयोजित किया। बता दें, पूरे प्रदेश के सभी जिलों में सैकड़ों की संख्या में महिला मोर्चा के कार्यकर्ता सड़क पर उतरे और Hemant Soren गद्दी छोड़ो, Hemant Soren इस्तीफा दो, बलात्कारी मुख्यमंत्री इस्तीफा दो जैसे नारों के साथ Hemant Soren के इस्तीफा की मांग की। राज्य में भ्रष्टाचार व अराजकता का माहौल, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने झामुमो की सरकार को ठगबंधन की सरकार बताई। कहा कि इस सरकार में ग्यारह महीने में दुष्कर्म के 1500 मामले सामने आए हैं। राज्य में भ्रष्टाचार और अराजकता का माहौल बना है। अपराधी बेखौफ होकर घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। मरांडी रविवार को रतनपुर गांव के मैदान में भाजपा के जिला स्तरीय जनजातीय कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित कर रहे हैं। देवघर की पहचान साइबर से नहीं होगी। देवघर पुलिस कप्तान अश्विनी कुमार सिन्हा ने कहा कि किसी कीमत पर देवघर की पहचान साइबर से नहीं बनने देंगे। देवघर की पहचान बाबा बैद्यनाथ से ही बनी रहेगी, यह हमारी प्राथमिकता है। बता दें, सेंट्रल प्लाजा के बैंक्वेट हॉल में रविवार शाम Santal Pargana chamber of commerce के साथ सीधा संवाद करते हुए एसपी ने कहा कि सवा तीन महीने के दौरान साइबर आरोप में लिप्त 250 गिरफ्तार हुए हैं। 22 लाख नकद, 20 महंगे वाहन और 1500 सिम कार्ड भी बरामद किए गए हैं। झारखंड में एक सौ बहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख तेरह हजार पच्चीस है, जबकि एक लाख दस हजार तीन सौ सात लोग स्वस्थ हुए और एक हजार दस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक करोड़ छप्पन हजार दो सौ अड़तालीस है, जबकि छियानवे लाख पाँच हजार तीन सौ नब्बे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख पैंतालीस हजार आठ सौ तैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में चौबीस हजार पाँच सौ नवासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस तीन लाख दो हजार तीन सौ तैंतालीस है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस सत्रह सौ आठ है। झारखंड में एक्टिव केस रांची सात सौ संतावन, पूर्वी सिंहभूम दो सौ छब्बीस, बोकारो संतानवे, हजारीबाग छियासी, रामगढ़ पैंसठ, धनबाद तिरसठ, सरायकेला छप्पन, पलामू सैंतालीस, लोहरदगा छत्तीस, गढ़वा तीस, खूंटी उनतीस, गुमला अट्ठाईस, साहिबगंज अट्ठाईस, कोडरमा छब्बीस, चाईबासा चौबीस, चतरा बीस, जामताड़ा अठारह, लातेहार सत्रह, देवघर सोलह, दुमका चौदह, गोड्डा बारह, गिरिडीह छः, सिमडेगा छः, पाकुड़ एक एक्टिव केस हैं। टेंथ ट्वेल्थ में दोगुनी होगी परीक्षा केंद्रों की संख्या। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने आगामी बोर्ड परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। जैक सचिव महीप कुमार सिंह ने शनिवार को परीक्षा की तैयारी को लेकर क्षेत्रीय शिक्षा निदेशक व जिला शिक्षा पदाधिकारी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। मैट्रिक इंटर से लेकर कक्षा आठ, नौ व ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा की तैयारी पर विचार किया गया। बता दें, कोविड नाइन्टीन से बचाव के निर्देशों का अनुपालन करते हुए परीक्षा केंद्रों का निर्धारण किया जाएगा। परीक्षा केंद्रों की संख्या दोगुनी की जाएगी।
मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत राज्य में काम मांगने वालों की संख्या काफ़ी कम। राज्य सरकार द्वारा शहरों के कुशल अकुशल श्रमिकों को रोज़गार देने के लिए चलाई जा रही मुख्यमंत्री श्रमिक योजना को रिसेप्शन नहीं मिल रहा है। बता दें, योजना के तहत राज्य में काम मांगने वालों की संख्या काफ़ी कम है। दो अक्टूबर से शुरू की गई इस योजना के तहत अब तक एक हज़ार लोगों ने भी काम की मांग नहीं की है। झारखंड पुलिस के सफल अभ्यर्थियों की मांगों पर कार्रवाई करने का निर्देश राज्यपाल। झारखंड पुलिस में आरक्षी में खाली पड़े सीटों में बहाली करने की मांग को लेकर सफल अभ्यर्थियों का मोराबादी स्थित गांधी प्रतिमा के समक्ष धरना जारी है। बता दें, इस मामले को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने गंभीरता से लिया है। उन्होंने मुख्यमंत्री से मांगों पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। महिला के खाते से निकाले गए रुपए वापस दिलवाए अफसर मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि जनता की सरकार है और लोगों की समस्याओं को सुनना और उनका निराकरण करना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री श्री Hemant Soren ने दुमका स्थित मुख्यमंत्री आवास में आम लोगों से मुलाकात के क्रम में ये बातें कही। बता दें, इस मौके पर उन्होंने लोगों की समस्याओं को सुना और कार्रवाई करने का आश्वासन भी दिया। बता दें, इस दौरान महिला ने सीएसपी के संचालक से उसके खाते से निकाले गए दस हज़ार रुपये वापस कराने की गुहार मुख्यमंत्री से लगाई। मुख्यमंत्री ने महिला की समस्या सुनने के बाद संबंधित पुलिस पदाधिकारी को सीएसपी संचालक के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने और महिला के रुपए वापस दिलाने के निर्देश दिए। सरना धर्म कोड लागू करने के लिए झारखंड राजभवन के समक्ष सोमवार को धरना। आदिवासी संगठन सोमवार को सरना धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर राजभवन के समक्ष धरना देगी। यह जानकारी रविवार को केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने दिया। बताया कि केंद्रीय सरना समिति के एक प्रतिनिधिमंडल ने रविवार को झारखंड में सरना धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर बरियातू, कोकर, खेलगांव, हटिया एवं हेहल आदि जगहों पर जनसंपर्क अभियान चलाया। इस दौरान जगह जगह गोष्ठी का आयोजन किया गया। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से दिल्ली और मुंबई के लिए स्पाइस जेट की उड़ान शुरू। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से रविवार को स्पाइस जेट एयरलाइंस की दो उड़ानें शुरू हो गई है। इनमें दिल्ली के लिए पहली उड़ान साढ़े आठ बजे थी। इस उड़ान का शुभारंभ एयरपोर्ट के निदेशक विनोद शर्मा ने किया। इस मौके पर कई अन्य लोग मौजूद थे। बता दें, स्पाइस जेट के दूसरी यात्री विमान ने मुंबई के लिए साढ़े नौ बजे उड़ान भरी। कृषि मंत्री ने की तेजस्वी यादव से मुलाकात। झारखंड सरकार के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने रविवार को होटल रेडिसन ब्लू में बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मुलाकात की। तेजस्वी यादव दो दिवसीय झारखंड दौरे पर रांची में थे। इस दौरान तेजस्वी यादव ने चेन्नई में इलाजरत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए बातचीत कर उनके स्वास्थ्य का हालचाल जाना। तेजस्वी यादव ने जगरनाथ महतो के जल्द स्वस्थ होने की कामना ईश्वर से की।
बाबूलाल मरांडी को विधानसभा अध्यक्ष ने थमाया नोटिस। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष ने भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी को झामुमो को एक विधायक की शिकायत पर पुनः नोटिस जारी कर पूछा है कि क्यों न उनके खिलाफ दल बदल कानून की संगत धाराओं के तहत कार्रवाई की जाए। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने दल बदल कानून के तहत स्वतः संज्ञान लेते हुए सबसे पहले भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी के खिलाफ कार्रवाई प्रारंभ की थी। झारखंड सरकार के एक वर्ष की नाकामियों की पोल खोलेगी आजसू। आजसू जिला कमेटी की बैठक आजसू पार्टी के आवासीय कार्यालय सिदगोड़ा में आयोजित हुई। इसमें मुख्य रूप से केंद्रीय नेतृत्व द्वारा आहूत आगामी 29 दिसंबर को जिला मुख्यालय पर धरना प्रदर्शन के कार्यक्रम पर चर्चा की गई। इस दौरान एक सभा का भी आयोजन होगा। इस सभा झारखंड सरकार को उन वादों को याद कराएगा जिसे लेकर वे सत्ता में आई थी। जनता को जगाने और सरकार की नींद से उठाने का प्रयास किया जाएगा। अवैध बालू उत्खनन रोकने के लिए छापा मारने गई पुलिस पर हमला। गोड्डा जिला के पथरगामा थाना क्षेत्र के वरण ग्राम में अवैध बालू उत्खनन की सूचना पर छापेमारी करने गई पुलिस पर बालू माफिया के लोगों ने पत्थर से जानलेवा हमला कर दिया। पुलिस ने कई लोगों को नाम दर्ज करते हुए मामला दर्ज कर लिया है। मुख्यमंत्री सब परिवार पहुँचे तारापीठ मंदिर। मुख्यमंत्री Hemant Soren रविवार को सब परिवार बंगाल के बीरभूम जिला के रामपुरहाट स्थित तारापीठ मंदिर का दर्शन कर पूरे विधि विधान से मां तारा की पूजा अर्चना की। मां तारा से राज्य में सुख, शांति और समृद्धि की मुख्यमंत्री ने कामना की। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के सम्यक विकास और राज्यवासियों के कल्याण और खुशहाली के लिए मां तारा से आशीर्वाद लिया हूं। गाइडलाइन का पालन कर विद्यालयों में हो पठन पाठन। Private school and children welfare association के प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने राज्य सरकार की ओर से 21 दिसंबर से दसवीं व बारहवीं क्लास के विद्यार्थियों के लिए ऑफलाइन पढ़ाई की इजाज़त दिए जाने के फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने सभी स्कूल प्रबंधनों को निर्देश दिया है कि कोविड 19 को लेकर जारी गाइडलाइन का पूर्णतः पालन करते हुए पठन पाठन सुनिश्चित कराई जाए। दुबे ने रविवार को कहा कि कोरोना संक्रमण काल में स्कूल खुलने के बावजूद बाहरी लोगों के प्रवेश पर पूर्ण प्रतिबंध लागू रहे। अभिभावकों को भी अगर बहुत जरूरी हो तभी पूर्ण सैनिटाइजेशन के बाद ही अंदर आने की अनुमति दी जाए। धन्यवाद।